दुनिया भर में अमीर और गरीब की खाई बढ़ती ही जा रही है। अमीर और ज़्यादा अमीर और गरीब और तेज़ी से गरीब होते जा रही है। ये स्थिति न सिर्फ भारत में है बल्कि लगभग पूरी दुनिया ही ऐसी स्थितियों से गुजर रही है। ऑक्सफेम की एक नई रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया में 2020 से लेकर 2022 खत्म होने तक कुल 42 ट्रिलियन संपत्ति कमाई गई है, लेकिन करीब दो तिहाई संपत्ति को महज एक फीसदी अमीरों ने हड़प लिया है। ऑक्सफेम ने स्विट्जरलैंड के दावोस में वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की वार्षिक बैठक के दौरान अपनी वार्षिक असमानता रिपोर्ट जारी की है। सर्वाइवल ऑफ द रिचेस्ट नाम की इस रिपोर्ट के अनुसार कोरोना महामारी के दौरान दुनिया की कुल कमाई में 26 ट्रिलियन यूएस डॉलर आमदनी पर कब्जा महज एक प्रतिशत अमीरों का रहा है, जबकि दूसरी ओर निन्यानवे फीसदी लोगों के हिस्से में मात्र 16 ट्रिलियन डॉलर की संपत्ति नसीब हुई है। इस नई रिपोर्ट में कहा गया है कि अरबपतियों की संपत्ति प्रतिदिन 2.7 अरब डॉलर बढ़ रही है, जबकि कम से कम 1.7 अरब कर्मचारी अब उन देशों में रहते हैं जहां मुद्रास्फीति इस वेतन में वृद्धि से अधिक है। इस रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के आधे अरबपति ऐसे देशों में रह रहे हैं जहां उनके वारिसों के लिए कोई विरासत कर नहीं है। इस रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया के अमीरों पर पाँच फीसदी टैक्स लगाने से एक साल में करीब एक दशमलव सात लाख करोड़ रुपए इकट्ठा किए जा सकते हैं, जो कि दुनिया के करीब दो अरब लोगों को गरीबी रेखा से बाहर निकालने के लिए पर्याप्त है। रिपोर्ट्स में कहा गया है कि पिछले 25 सालों में अमीरों और गरीबों के बीच में असमानता की खाई ज़्यादा गहरी हुई है, जहां एक आम आदमी अपनी रोज़मर्रा की ज़रूरतों को पूरा करने में रोज़ाना बलिदान दे रहा है, तो वहीं पर अमीर लोग दिनों दिन अमीर ही होते जा रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना काल अमीरों के लिए खासतौर पर फायदेमंद रहा है। आपको बता दें कि अमीरों की संपत्ति में साल 2022 के दौरान तेजी से बढ़ोतरी हुई है। इसकी वजह बढ़ती महंगाई और ऊर्जा क्षेत्र से मिलने वाला मुनाफा रहा है। रिपोर्ट्स के अनुसार बीते साल पंचानवे फीसदी खाद्य और ऊर्जा कंपनियों ने दोगुने से भी ज्यादा मुनाफा कमाया है।